दोस्तों, आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन को यूज करते हैं और यूज करते करते आप लोगों का mobile phone automatically switch off हो जाता है दोस्तों, बंद हो जाता है और ऑटोमेटिकली स्विच ऑन हो जाता है। अपने आप जो है आप लोगों का मोबाइल खुल जाता है और अपने आप जो है बंद हो जाता है दोस्तों, स्विच ऑफ हो जाता है। जबकि आप लोगों के मोबाइल फ़ोन में फुल बैटरी रहता है दोस्तों, उसके बावजूद आप लोगों का मोबाइल फ़ोन अपने आप स्विच ऑफ हो जाता है और अपने आप स्विच ऑन हो जाता है दोस्तों। तो दोस्तों, आप लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन का स्विच ऑफ और स्विच ऑन प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों, आप लोगों के पास कोई भी कंपनी का फ़ोन हो, आप लोग इसी तरीके से सेम टू सेम जो मैं तरीका आप लोगों को बताने वाला हूँ वो तरीका से आप लोग किसी भी मोबाइल का स्विच ऑफ और स्विच ऑन प्रॉब्लम को आप लोग सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, आप लोगों को बस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है और आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट कर लेना, ताकि आप लोगों को हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आप लोगों को अपने मोबाइल का ऑटोमेटिकली स्विच ऑफ और स्विच ऑन प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को चले जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग में। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों के पास कोई भी कंपनी का फ़ोन हो, आप लोगों को डायरेक्ट अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है दोस्तों। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे स्क्रॉल करके यहाँ पे ढूंढ लेना है स्मार्ट असिस्टेंस सेटिंग दोस्तों। उसके बाद आप लोगों को इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है शेड्यूल पावर ऑन ऑफ। तो दोस्तों, अगर ये वाला सेटिंग आप लोगों के मोबाइल में इस तरीके से नहीं मिल रहा है तो आप लोगों को दोस्तों सिंपल सा अपने मोबाइल की सेटिंग में आ जाना है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ सर्च वाले पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आप लोगों को सर्च कर लेना है दोस्तों एस सी एच ई, उसके बाद D U L E D scheduled power, P O W E R power on और ऑफ। दोस्तों, आप लोगों को सेम टू सेम इसी तरह से लिखना है, सही सही स्पेलिंग अगर आप सही सही नहीं लिखेंगे तो ये वाला सेटिंग आप लोगों के मोबाइल में नहीं आएगा दोस्तों। इसीलिए आप लोग अपने मोबाइल में यहाँ पे स्पेलिंग सही सही लिखें, उसके बाद ये वाला सेटिंग आ जाएगा। तो आप लोगों को यहाँ क्लिक कर देना है, शेड्यूल्ड पावर ऑन ऑफ में आप लोगों को क्लिक कर देना है दोस्तों। उसके बाद आप लोगों के मोबाइल में ये वाला सेटिंग ऑन होगा दोस्तों। यहाँ पे आप लोगों का मोबाइल फ़ोन जो है टाइमिंग सेट हो गया होगा कि कितने बजे आप लोगों का मोबाइल फ़ोन स्विच ऑफ हो जाएगा ऑटोमेटिकली और कितने बजे यहाँ पे जो है आप लोगों का मोबाइल फ़ोन स्विच ऑन हो जाएगा दोस्तों ऑटोमेटिकली। तो दोस्तों ये वाला सेटिंग आप लोगों के मोबाइल में ऑन होगा, इसको अपने मोबाइल में ऑफ़ कर देना है दोस्तों। आप लोगों के मोबाइल फ़ोन में स्विच ऑफ और स्विच ऑन प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा दोस्तों। आप लोग ये वाला सेटिंग को जैसे ही अपने मोबाइल में ऑफ़ कर देंगे वैसे ही आप लोगों का मोबाइल फ़ोन जो है ऑटोमेटिकली स्विच ऑफ नहीं होगा दोस्तों और ऑटोमेटिकली स्विच ऑन नहीं होगा। ये वाला प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा दोस्तों आप लोगों के मोबाइल फ़ोन में।